गणपती बपा भी आ रहे हैं और मोदक भी हर घर में बनेंगे आज मैं घर के सामान के साथी गणपती बपा के लिए बहुत ही टेस्टी और जटपट बनने वाले गाजर पिष्टे के मोदक लेकर आई हूँ देखे गाजर डालने से मेरे मोदक का कलर भी कितना अच्छाया है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो उन्हें लाइक को शेर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए हम जटपड बनाना शुरू करते हैं गाजर और पिष्टे के मोदक अब एक कढ़ाई ले उसमे वान टेबल स्पून घी डाले जब घी अच्छे से गरम हो जाए तब हम एक कप कतु कस की हुई गाजर यानी 200 ग्राम के करीब गाजर लेंगे और इसको मीडियम लो फ्लेम पर 2-3 मिनिट तक लगतार चलाते हुए हम भूल लेंगे मैं रस्वलाई मोदक का और आटा मोदक का लिंक पी डिस्किप्शन बॉक्स में डाल दूंगी आप उनको भी एक बार जरूर देख लीजेगा हमारी गाजर भी अब बुन चुकी है अब मैं अपनी गैस की फ्लेम को लो कर दूंगी और इसमें आधा कप दूर डालोंगी बन पोट कप चीनी डालेंगे चीनी आप अपने स्वादनसाल थोड़ा कम या जादा कर सकते हैं लेकिन 1 फोट कप चीनी बहुत होती है 3 फोट कप मिल्क पाउडर डालेंगे 1 टी स्पून इलाइची पाउडर डालेंगे और इन सब को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखे अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है अब मैं अपनी गैस की फ्लेम को मीडियम कर दूँगी और मैं इसको अच्छे से लगतार चलाते हुए पकने दूँगे देखे इसमें अब वबाल भी आने लगा है यहाँ पर मैं वन फोट कप डेसिकेटिट कोकोनट डालूँगी और उसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैंने आप से कहा थाना कि इस मोदग को हम घर में जो समान होता है उसी के साथ ही बनाएंगे अगर आपका मिश्रन थोड़ा सा कभी मोदग बनाते समय पतला हो जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा मिल्क पाउडर या डेसिकेटिट कोकोनट डाल सकते हैं देखे हमारा मिश्रन धीमे धीमे अब गाड़ा होने लगा है हमें बस इसको इसी तरीके से लगातार चलाते हुए ही भूनना है मुझी चार से पांच मिनट हो चुके हैं इस मिश्रन गुल भूनते भूनते देखे अब ये काफी गाड़ा हो चुका है यही पर मैं तूटेवल स्पून बारीक कटा हुआ पिश्टा डालूंगी क्योंकि यह गाजर पिश्टे का मोदक है तो इसमें हम पिश्टा भी थूड़ा सा जादा ही डालेंगे देखे पिश्टा डलते ही हमारे मिश्रन का कलर कितना अच्छा लगने लगा है बस इस मिश्रन को हम तब तक होनेंगे जब तक कि ये कड़ाई में एकटा ना होने लगे यानि कि ये कड़ाई ना छोड़ने लगे देखिए अब ये धीमेधी में एकटा होने लगा है बस अब मैं अपनी गैस को बंद कर दूँगी और इसको किसी प्लेट में निकाल कर हो चुका है देखिए ये मॉधक के मोल बाजार में आजकल बड़ी आसानी के साथ मिल जाते हैं आप ऐसा ही एक मोल ले लीजिए और इसको अंदर से घी के साथ अच्छे से ग्रीज कर लीजिए घी लगाने से मोधक का मिष्रण अंदर चिपकता और जब हम मोदक को मोल्ड से बाहर निकालते हैं तो मोदक बड़ी असानी के साथ निकल जाता है अब मैं इसमें से थोड़ा सा कटा हुआ पिष्टा रखोंगी और अपने मिश्रन का छोटा सा गोला बनाकर अपने इस मोदक में अच्छे से रख लूँगी उपर वाले हिस्से में भी हम दवा दवा के अपने मिश्रन को भर देंगे अब इस मोदक के मोल्ड को मैं बन करती हूँ और नीचे वाले हिस्से से मैं थोड़ा सा मिश्रन और भर देती हैं जो मिश्रन हमारा मोदक मोल्ड से बाहर आ रहा होगा हम उसको हटा लेंगे और अपने मोदक मोल्ड को एक परकस कर प्रेस करकर हम इस मोदक मोल्ड को खोलेंगे और बड़ी सावधानी के साथ हम अपने मोदक को बाहर निकाल लेंगे देखिये हमारा मोदक बन कर पिल्कुल तयार है कितना सुन्दर लग रहा है इस गणपती आप भी इस मोदग को जरूर बनाईएगा मैं आपको एक और मोदग भी बनाकर दिखा देते हूं पहले हम अपना बारी कटा हुआ पिष्टा रखेंगे फिर हम अपने मिश्रन को रखेंगे और अपनी मूल को हम बन कर देंगे देखे जो एक्स्ट्रा था वो सब मैंने हटा दिया है अब थोड़ा सा मिश्रन हम नीचे से और भर देंगे अब मैं इसको खोल कर भी दिखा देती हूं अरे वाह देखे कितना बड़िया मोदग निकला है बस इसी तरीके से मैं अपने सारे मोदग बना लूगी आप भी इन मोदग को जरूर बनाईएगा ये बनाने में भी बहुत आसान है और स्वाद में तो इनका क्या कहना अगर आपको मेरे ये मोदग बसंद आये हैं तो प्लीज मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा ताकि मैं आपके लिए नई नई रेसिपीज लेकर आती रहूँ